हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Code Help. तो हम पहुंच चुके हैं हमारे लेक्चर नंबर 50 पर, Linked List की प्रॉब्लम सॉल्व करते हुए आ रहे हैं। अभी अराउंड 3-4 लेक्चर्स और Linked List की प्रॉब्लम सॉल्विंग पर होंगे और इस लेक्चर के अंदर हम एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, इसका नाम है check if linked list is palindrome और नॉट. इन शॉर्ट समझते हैं क्वेश्चन क्या कहता है, इसको समझते हैं फटाफट। हमने क्या बोला कि हमें इनपुट के अंदर एक Linked List दी हुई होगी। मैंने क्या बोला कि ये ना यार एक Linked List है, इस प्रकार की मान लो कि एक Linked List हमें दी हुई है, ठीक है। ये इसको पॉइंट करती है नोड, ये नोड इसको पॉइंट करती है, ये नोड नल को पॉइंट करती है और यहाँ पर ये मेरा हेड है। मैंने बोला यहाँ पे कोई डेटा पड़ा है, यहाँ वन पड़ा है, यहाँ टू पड़ा है और यहाँ वन पड़ा है। मुझे ये बताना है कि जो इनपुट में Linked List दी गई है वो Palindrome है या नहीं है, Palindrome है या नहीं है। इतना हम जानते हैं यार, जब एरेज पढ़े थे तो हमें पता था कि Palindrome सीखा था हमने क्या होता है Palindrome, और हम बता सकते हैं कि कोई स्ट्रिंग Palindrome है या नहीं है, या फिर कोई एरे में डेटा पड़ा है वो Palindrome है या नहीं है। तो बेसिकली हम Palindrome उसको बोलते हैं जिसको हम अगर इस तरफ से पढ़ें या इस तरफ से पढ़ें सेम चीज़ बने। तो अगर इस तरफ से पढ़ेंगे तो क्या बन जाएगा वन टू वन, अगर मैं इस तरफ से पढ़ूंगा तो भी क्या बनेगा वन टू वन। अगर ये दोनों चीज़ें सेम आ रही है तो भैया ये Palindrome है, समझ गए। इन शॉर्ट मैंने क्या बोला कि यार लिस्ट का कंटेंट जो है वो इक्वल है रिवर्स्ड लिस्ट के कंटेंट के, ऐसा कुछ मैंने बोल दिया। मतलब बेसिकली आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं कि अगर मैं इस डायरेक्शन में जाके लिस्ट को पढ़ूँ तो क्या बनेगा वन टू और वन, ठीक है। अगर मैं इस डायरेक्शन में लिस्ट को जाके पढ़ने की कोशिश करूँ तो क्या बनेगा वन टू और वन, है ना, सेम। तो दोनों चीज़ें बिल्कुल सेम है। तो मैं बोलता हूँ यार Palindrome है, मैं लेफ्ट से पढ़ता हूँ और मैं राइट से पढ़ता हूँ, सेम ही आउटपुट आ रहा है, तो भैया Palindrome है, ठीक है। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल है, वन टू वन एक Palindrome है। अगर वन टू थ्री फोर है तो यहाँ से पढ़ूंगा लेफ्ट साइड से राइट की साइड की तरफ तो हमारे वन टू थ्री फोर बन जाएगा। अगर यहाँ से पढ़ूंगा तो फोर थ्री टू वन बन जाएगा। इक्वल नहीं है, इसका मतलब Palindrome नहीं है। तो इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है, इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है। कौन कौन सी कंपनी ने पूछा है, तो ये सारी की सारी कंपनी अच्छी भी है, माइक्रोसॉफ्ट भी है, बड़ी बड़ी कंपनीज भी इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो अच्छा क्वेश्चन है, इसको हम सॉल्व करेंगे। अप्रोच की बात करते हैं, हमें इसको सॉल्व करना है, आंसर निकालना है, ठीक है। सॉल्व करने से पहले हर बार की तरह रिदम ब्रेक ना हो तो फटाफट से स्पॉन्सरशिप वाला पार्ट क्लोज कर लेते हैं, उसके बाद शुरू करेंगे। धन्यवाद।
This video is sponsored by Crio, the world's leading project driven platform. अगर हम टारगेट कर रहे हैं कि यार एक अच्छी जॉब हमें चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स और DSA पर काम तो हम इस सीरीज में कर ही रहे हैं, साथ ही साथ अगर हमें डेवलपमेंट में तगड़ा होना है तो Crio is the place for you. Crio में आपको डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स मिल जाएंगे, जैसे कि full stack program, back end development program, और प्रोग्राम का ग्रेड इस लेवल का है कि आप जो प्रोजेक्ट डेवलप करने वाले हैं उनके अंदर वो इंटर्नशिप लेवल के प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है। यहाँ पर चीज़ें प्रैक्टिकली आप करने वाले हो। हर प्रोग्राम के एंड में आपको इतने प्रोजेक्ट होंगे कि आपका रिज्यूमे बहुत तगड़ा हो जाएगा। इतना ही नहीं, यहाँ पर एक फेलोशिप प्रोग्राम भी है जिसमें आपको Placement की गारंटी दी जाती है कि एक प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में आपकी Placement करवा दी जाएगी। जितने प्रोग्राम हैं सारे सारे वन वीक फ्री ट्रायल के साथ आते हैं और अश्योर्ड स्कॉलरशिप भी मिलेंगी। तो एक लिंक आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहां पर जाकर आप मैक्सिमम डिस्काउंट जो अवेलेबल है वो अवेल कर सकते हैं। एक कूपन कोड यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इसको यूज करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट फिर से ले सकते हैं।
और ये हर प्रोग्राम पे अप्लाई करता है।
चलो अप्रोच पे आ गए हम।
धन्यवाद।
हमने बोला कि यार इसको सॉल्व किस प्रकार करना है, क्या इंट्यूशन है, मुझे पता कैसे लगेगा मैं इसको सॉल्व कैसे करूँ, दिमाग में कैसे आंसर आ रहा है। सिंपल है, हमने Palindrome वाला क्वेश्चन ऑलरेडी हमने स्ट्रिंग्स पढ़ी थी, एरेज पढ़ी, तब सॉल्व किया था, किया था, ठीक है। तो हमें एक तरीका पता है कि अगर ये स्ट्रिंग की फॉर्म में होता, जो भी कंटेंट यहाँ पड़ा हुआ है, है ना, ये वन टू और ये वन, या फिर ये किसी एरे के अंदर पड़ा हुआ होता, तो क्या मैं बता पाता Palindrome है या नहीं है? हाँ है ना। इतना तो मुझे आता है कि कोई स्ट्रिंग मुझे दे रखी है, मान लो मुझे कोई स्ट्रिंग दे रखी है, string S T R is equals to A B C C B A, मुझे इसको बताना है Palindrome है नहीं है, तो मैं बता सकता हूँ। मैंने ये चीज़ सीखी हुई है, मैं इस कोर्स में पहले जब स्ट्रिंग पढ़ा था, एरे पढ़ा, तो मैंने इसको सीख लिया था, इसको बताना है अगर Palindrome का फंक्शन लिखना है किस प्रकार लिखते हैं, ये चीज़ मुझे आती है। या फिर अगर एक एरे था तो एरे के केस में मुझे याद है कि मान लो यहाँ पे कोई डेटा पड़ा यार वन टू टू वन, तो मुझे पता है यार कि इसको सॉल्व किस प्रकार किया जाता था। याद आ रहा ना कि हम यहाँ पे दो पॉइंटर लगाते थे यार, एक यहाँ लगा लो, एक यहाँ लगा लो, अगर इक्वल है तो इक्वल केस में एस को आगे बढ़ा देना और एंड को पीछे ले आना, अगर नॉट इक्वल टू है तो बोल देना नॉट Palindrome, है ना। कब तक चलेगा? जब तक S is less than equal to E. जैसे क्रॉस कर जाएंगे तब बोल देना कि भैया ठीक है Palindrome है, जैसे क्रॉस कर जाएंगे उस केस में बोल देना भैया Palindrome है। ये चीज़ ऑलरेडी हम सीख चुके हैं। तो अगर मेरे पास ये कंटेंट लिस्ट Linked List के बजाय एरे की फॉर्म में होता तो मैं उस सिचुएशन में हूँ कि मैं एक फंक्शन लिख सकता था कि यार ये एक Palindrome है या नहीं है, ठीक है। तो पहली अप्रोच हमारे दिमाग में क्या आ रही है, पहली अप्रोच क्या आ रही है कि यार Linked List की अगर ये एरे की फॉर्म में होता तो मैं कर लेता, अप्रोच की स्पेलिंग गलत है, है ना। तो हम बेसिकली क्या कर सकते हैं, पहली अप्रोच हमें क्या समझ में आ रही है, पहली अप्रोच ये कहती है कि यार अगर ये एक Linked List है, अगर ये एक Linked List है जिसमें कि डेटा पड़ा हुआ है वन टू और वन, ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, अगर मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर एरे को लिखनी शुरू करूँ, स्टेप बाय स्टेप एरे को लिखूँ, तो मेरा पहला स्टेप क्या होगा, मैंने बोला यार एक ना एरे क्रिएट कर लो, क्रिएट एन एरे, एक एरे क्रिएट कर लो फटाफट से। उसके बाद क्या करो, Linked List का कंटेंट उसमें कॉपी कर दो, Linked List का जो कंटेंट है कॉपी कर दो एरे के अंदर। बहुत बढ़िया। अब मेरे पास क्या हो गया, एक एरे के अंदर ये पड़े हुए हैं एलिमेंट्स, ठीक है। अब मैंने क्या बोला कि यार एरे वाला लॉजिक तो मुझे ऑलरेडी पता है, ये लॉजिक मैंने यहाँ लिखा हुआ है, एरे में Palindrome कैसे चेक करते हैं, है ना। तो एरे वाला Palindrome चेक का लॉजिक अप्लाई कर दो। ये बात समझ में आ रही है? हो गया, खत्म हो गया। तीन स्टेप में आपने अपना आंसर निकाल दिया, खत्म। इसके अंदर क्या लग रहा है, अगर मैं बोलूँ सोल्यूशन की स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है तो कितनी आएगी, फटाफट से देख लेते हैं।
अगर मैं इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूँ तो मुझे देखा मैंने यहाँ पे एडिशनल स्पेस लिया है, और ये कितना स्पेस है, जितनी मेरी इसकी Linked List की लेंथ होगी, यानी नंबर ऑफ नोड्स। तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी इस सोल्यूशन की, O of N, N is number of node in the link list, ठीक है, क्योंकि मैंने ये एडिशनल स्पेस लिया है इस एरे को क्रिएट करने के लिए, तो यहाँ पे मेरी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन हो गई। एक चीज़ हो गई। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के लिए क्या किया हमने, एरे क्रिएट किया, इसमें तो क्या ही टाइम लगेगा, कांस्टेंट टाइम है। फिर हमने कॉपी करी Linked List, इसमें यार ओ ऑफ एन टाइम लग गया होगा, ठीक है। फिर हमने यहाँ पे एक लॉजिक लिखा चेक करने के लिए Palindrome है या नहीं है, इसमें हमने एन बाई टू बार ट्रेवर्सल किया होगा, तो बेसिकली यहाँ भी ऑफ एन टाइम लग गया। तो इन दोनों का हमने सम अप कर दिया, O N plus O N, हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी क्या आ गई, ओ ऑफ एन ही आ गई। तो ये जो सोल्यूशन हमने अभी डिस्कस किया, जहाँ पे हम अपने Linked List के कंटेंट को एरे में डालते हैं और एरे में अपना Palindrome चेक वाला लॉजिक जो हमने पता है ऑलरेडी, इसको अप्लाई करते हैं, तो हमारा सोल्यूशन किस प्रकार का आएगा, ऑफ एन और ऑफ एन। समझ में आ रही है बात? सिंपल है ये, कोई ऐसा मुश्किल नहीं है, ऐसे मत समझना कि वही तो भैया मुश्किल लग रहा है, होगा नहीं सॉल्व। सॉल्व कोड करने जाओगे एक मिनट में कोड हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। करना है क्या, चलो फटाफट से कोड करके दिखाता हूँ। वैसे मेरा मन था कि नहीं करूँ, तुम अपने आप कर लो इस चीज़ को, आसान कोड था बहुत ज़्यादा, पर ठीक है एक बार करते हैं। स्टेप वन क्या कहता है यार, स्टेप वन क्या कहता है, कमेंट्स लिखता है, फटाफट सॉल्व करता हूँ क्योंकि बहुत आसान है, हम अच्छी अप्रोच पढ़ेंगे उसमें कमेंट्स लिख लेंगे। तो पहले हमें क्या करना है, फटाफट से एरे क्रिएट कर लिया, बेसिकली वेक्टर मैंने क्रिएट कर लिया, वेक्टर इंट ए आर आर फटाफट से कर दिया, पहला स्टेप हो गया। फिर मैंने बोला Linked List का सारा कंटेंट इसमें कॉपी कर दो, तो मैंने एक पॉइंटर बनाया, node star temp is equals to head, मैंने बोला कि while temp is not equal to null, जब तक नल नहीं होता क्या करो, एरे के अंदर डेटा डालो, एरे के अंदर एरे डॉट पुश बैक क्या डालोगे, टेम्प का डेटा, ठीक है, और टेम्प को आगे बढ़ाते जाना, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब एरे के अंदर मेरा डेटा आ चुका है, तो मैंने क्या बोला, अब यहाँ पे बस बता दो, एक फंक्शन लिख दो, आ, मैंने लिख दिया Check Palindrome, इसके अंदर मैंने अपना वेक्टर पास कर दिया और ये बता देगा क्या आंसर आना चाहिए। मैंने यहाँ पे अपना फंक्शन लिखा बूल Check Palindrome, यहाँ पे एक वेक्टर पास कर दिया। समझ में आई ये चीज़? मैंने बोला int n is equals to A R R dot size, लिख लिया इसको अलग से। मैंने क्या बोला int s is equals to zero, मैंने बोला int e is equals to n minus one, फटाफट। अब मैंने बोला वाइल जब तक s is less than equal to e है तब तक क्या करो, तब तक क्या करो, इफ अगर ये इक्वल नहीं आते तो एलिमेंट, कौन से element, A R R of s is not equal to A R R of e, अगर इक्वल नहीं है तो Palindrome है ही नहीं, तो रिटर्न फॉल्स कर देना। ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं लॉजिक, इसमें कुछ नया नहीं है, है ना, तो फॉल्स रिटर्न कर देना। और फिर क्या करो, एस को आगे बढ़ा दो, ई को पीछे ले जाओ, सिंपल लॉजिक। यहाँ तक पहुँच चुके हो तो भैया रिटर्न वन कर देना, खत्म।
लॉजिक लिख लिया। ये ये वाला जो लॉजिक है ना, ये फंक्शन ये ऑलरेडी मैं आपको सिखा चुका हूँ पुराने लेक्चर्स के अंदर, इसमें कुछ नया नहीं है। यहाँ पे बेसिकली हमने ये एक नया वेक्टर क्रिएट कर लिया और इसमें सारा डेटा कॉपी कर दिया, यहाँ पे इस फंक्शन कॉल कर दिया। कंपाइल रन अगर मैं इसको करूँ तो क्या ये चलेगा? एक कंस्ट्रेंट चेक कर लेता हूँ कि एम्प्टी लिस्ट आ सकती है कि नहीं आ सकती। तो यहाँ मुझे दिख रहा है कंस्ट्रेंट में कि एन जो है वन से स्टार्ट होता है, एम्प्टी लिस्ट तो नहीं आएगी। कंपाइल रन करते हैं, देखते हैं कहाँ पहुँचते हैं, सोल्यूशन चलता भी है, बस ऐसे ही है, कुछ गड़बड़ है। क्या कह रहा है ये, vector has not been declared. तो फटाफट से डिक्लेरेशन डाल दो यहाँ फटाफट जाके। हमने बोला हैश टैग इंक्लूड वेक्टर, मैं हैश टैग बोलता हूँ इसको। इसके ऊपर रन करके देखा अब चलेगा क्या? उसने बोला अभी भी कहीं गड़बड़ है। उसने बोला डेटा जो है, डेटा क्या है, डेटा क्या है, उसने बोला इनवैलिड कन्वर्जन फ्रॉम, ठीक है। तो देखता देखते देखते कहाँ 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 गड़बड़ करी है। हमने बोला टेम्प इक्वल टेम्प का डेटा, डेटा थोड़ी आएगा, नेक्स्ट आएगा यहाँ तो। अब चलाते हैं आगे बढ़ने के लिए, ऐसे देखते हैं टेम्प इक्वल टेम्प का नेक्स्ट। अब चला के देखते हैं, कांट कनेक्ट, इंटरनेट कनेक्शन चेक करें, वाह <laughs> इनकी गड़बड़ थी, देखो चल गया है। तो ये आंसर सही आ रहा है। मैंने फिर भी यहाँ पे कस्टम टेस्ट के सोचा लिख लेते हैं, और कस्टम टेस्ट के लिए यहाँ पे गया, मैंने क्या बोला कि यार four one space two space three space four, इसको कंपाइल रन करते हैं, देखते हैं क्या आंसर आता है। आंसर कायदे से जीरो आना चाहिए। उसके बाद आ गया, तो मैंने कहा चलो अब ठीक लग रहा है मुझे अपना कोड, मैं इसको सबमिट करके देख लेता हूँ एक बार। मैंने सबमिट कर दिया, मैंने सबमिट कर दिया और मेरे सारे टेस्ट केस पास हो गए, बहुत बढ़िया। तो ये एक अप्रोच है जो चल रही है, जिसके अंदर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन है और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वो भी ऑफ एन है। बढ़िया। मैंने बोला मुझे अच्छा सोल्यूशन चाहिए, मैं नहीं चाहता मेरी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन हो, मैं इसको ओ वन में करना चाहता हूँ। ओ वन में कैसे करेंगे? अच्छे साफ सुथरा बनाते हैं, मुझे राइटिंग पे ध्यान देना चाहता हूँ मैं वीडियोज़ के अंदर। <laughs> ऑफ वन में करना चाहता हूँ मैं इसको, किस प्रकार करेंगे इसको समझना पड़ेगा। हम अभी क्या कर रहे हैं, अभी तो हम ये एरे बना रहे हैं ना, इसलिए हमारा स्पेस लग रहा है। तो मैं बिना एडिशनल स्पेस के इसको सॉल्व करना चाहता हूँ, कैसे करूँगा समझते हैं। मैंने क्या बोला, मुझे क्या करना है, मुझे Approach 2 सोचनी है अब, ठीक है। तो ये इस प्रकार कर सकता हूँ क्या मैं? हमने क्या बोला चलो एक Linked List बना लेते हैं फटाफट। बोला कि मान लो एक नोड, दो नोड, तीन नोड, चार नोड, पाँच नोड, छः नोड, ऐसे हमने बना दिया। और ये इसको पॉइंट करती है, ये इसको पॉइंट करती है, ये इसको पॉइंट करती है, इसको पॉइंट करती है, इसको पॉइंट करती है, और ये नल को पॉइंट करती है। यहाँ पर मेरा हेड है, यहाँ डेटा पड़ा है one two three three two one, ठीक है। कायदे से हमें दिख रहा है कि हाँ चलो Palindrome तो ये है, पता लग रहा है इतना। बट हमारी अप्रोच क्या कहती है, मैंने कहा फटाफट से देखते हैं और समझ जाओगे अभी एक मिनट के अंदर। एल्गो लिखते हैं। मैंने क्या बोला, पहले मिडल तक पहुंच जाओ, मिडल फाइंड कर लो, फाइंड कर लिया, ठीक है। तो मान लो मैंने बोला कि यार मेरा मिडल जो है यहाँ पे आ रहा है इवन के केस में, ठीक है। मैंने क्या बोला, मिडल के आगे जो Linked List है ना उसको रिवर्स कर लो। मैंने क्या बोला, उसके आगे वाले Linked List को रिवर्स कर लो।
तो ये क्या बन गई, अब Linked List की स्टेट क्या हो गई, वन टू थ्री, फिर यहाँ क्या आ गया, इसको रिवर्स करने के बाद वन टू थ्री, और ये नल को पॉइंट कर रही है, यहाँ पे मेरा हेड है और यहाँ पे मेरा अभी मिडल है। ये बात समझ में आ गई, हमने Linked List को रिवर्स कर लिया था, ठीक है। अब मैंने थर्ड स्टेप क्या बोला कि ब्रो दोनों पार्ट को कंपेयर कर लो, compare both halves, compare both halves. इसका मतलब क्या है कि यार एक पार्ट ये रहा और एक पार्ट ये रहा, यहाँ से एक पॉइंटर लगा के इसको कंपेयर करना शुरू करो इस वाले के साथ, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपने इस वन को इस वन के साथ कंपेयर कराया, फिर आपने इस टू को इस टू के साथ कंपेयर कराया, फिर इस थ्री को इस थ्री के साथ कंपेयर कराया और डन। अगर कंपेरिजन करते करते सब कुछ सेम आ रहा तो भाई Palindrome है, नहीं तो नहीं है, सिंपल लॉजिक। हम दोबारा देखते हैं क्या किया हमने, क्या किया कि यार मिडल तक गए, फिर हमने मिडल के आगे की Linked List रिवर्स कर दी और उसको कंपेयर करा लिया। चौथा स्टेप क्या हो सकता है, मैं नहीं चाहता कि वो मैनिपुलेट करूँ मैं Linked List को ओरिजिनल वाली को, तो मैंने जब ये कंपेयर करा लिया मुझे पता लग गया Palindrome है या नहीं है, है ना। उसके बाद मैंने क्या किया, ये जो सेकंड स्टेप था इसको रिपीट कर दिया, रिपीट सेकंड स्टेप। मैं नहीं चाहता मैं जो ओरिजिनल लिस्ट है उसको मैनिपुलेट करूँ, तो मैंने वापस से क्या बना दिया वन टू थ्री, और ये वाला पार्ट रिवर्स हो गया दोबारा, क्या हो गया थ्री टू वन, नल का पॉइंट कर रहा है और यहाँ मेरा हेड पॉइंटर है, और ये Linked List एग्जैक्टली सेम है जो कि इनपुट में आई थी। बहुत बढ़िया। तो हमने एक और लॉजिक यहाँ पर देख लिया। अगर कॉम्प्लेक्सिटी वाइज करें, मिडल फाइंड करने की कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है, मैं बोलूँगा कि यार आपका एन बाई टू ट्रैवर्सल में हो गया होता, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, ऑफ एन हो गई। रिवर्स कर रहे हो आगे वाली को, फिर दोबारा एन बाई टू में हो गया होगा, मैंने बोला इसको लेट से ओ एन मैंने बोल दिया, ठीक है। कंपेयर करो दोनों हाफ को, ओ एन में हो गई दोस्त, रिपीट कर रहे हो फिर से ओ एन में हो गई। इन चारों स्टेप को प्लस कर दिया, टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आ गई, ऑफ एन में हो गया भाई। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या आ गई, एडिशनल स्पेस तो लिया ही नहीं है, सिर्फ पॉइंटर वगैरह कुछ लिए होंगे सॉल्व करने के लिए, तो ऑफ वन में हो गई। अरे यार यही तो चाहते थे, यही तो डिजायर था। कोड करते हैं इसको फटाफट से, इतना मुश्किल है नहीं, इससे ज़्यादा इसमें टाइम हम दे नहीं रहे हैं, पर बहुत आसान चीज़ है, अभी समझ में आ जाएगी, है ना। तो कोड करना शुरू करते हैं। पहला स्टेप क्या कहता है कि मिडल फाइंड आउट करो। एक फंक्शन लिख लेते हैं फटाफट यार मिडल फाइंड आउट करने के लिए। वैसे तो हम लिख चुके हैं पहले भी है, बट फिर भी फटाफट लिख लेते हैं ताकि दोबारा आपको याद आ जाए। मैं एक चीज़ को बहुत ज़्यादा बार रिपीट कर दूँ ताकि आपको वो चीज़ पता हो यार कि चलो ठीक है अब तो मुझे आई गई ढंग से। नोड स्टार गेट मिड, यहाँ मैंने क्या बोला नोड स्टार हेड, ठीक है। कैसे फाइंड आउट करते थे, सिंपल लॉजिक था हमारे पास यार, क्या था, स्लो और फास्ट वाला, याद आ रहा है, ठीक है। तो स्लो फास्ट ऑलरेडी हमने निकालना सीखा हुआ यार। मैं इस प्रकार बोल सकता हूँ कि यार यहाँ पर स्लो है और लेट से स्टार्टिंग में यहाँ पर फास्ट है। स्लो मेरा एक बार चलेगा तो फास्ट मेरा दो बार चलेगा, फिर स्लो मेरा एक बार चलेगा तो फिर फास्ट मेरा दो बार चलेगा, और भैया इसके बाद तो फास्ट दो बार जा नहीं सकता, तो लेट से आप यहीं पर रुक गए और आपका यही मिडल हो गया, ठीक है। वो कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस है सिंगल नोड डबल नोड वाली, वो भी हम इस कोड में संभाल लेंगे, ठीक है, चिंता ना करें। बस आपको इतना पता होना चाहिए कि स्लो एक बार और फास्ट दो बार चलता है हमारा मिड निकालने के लिए। तो हमने क्या बोला, कोड लिखते हैं फटाफट इसका। ये चीज़ हम ऑलरेडी समझ चुके हैं हमारे पुराने लेक्चर्स के अंदर। स्लो को हमने दे दिया हेड में और फास्ट को हमने दे दिया किस में, फास्ट को हमने दे दिया हेड के नेक्स्ट में, बढ़िया। अब मैंने एक लूप लगाया जो कि कहता है यार फास्ट नल नहीं होना चाहिए, साथ ही साथ फास्ट का नेक्स्ट भी नल नहीं होना चाहिए। इसमें क्या करूँ, फास्ट को दो बार बढ़ा दो आगे, फास्ट के नेक्स्ट का नेक्स्ट, इस प्रकार कर दो, ठीक है। और स्लो को एक बार आगे बढ़ा दो। इतना आपने कर दिया, फिर आंसर में अपना स्लो रिटर्न कर दूँ जो कि आपका मिड पे बैठा होगा। ये चीज़ें मैं बता दी यार, ये लॉजिक हम ऑलरेडी पहले डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे मैंने मान लो Palindrome चेक कर रहा हूँ, तो शुरू में एक केस है, मान लो आपकी लिस्ट एम्प्टी है, अगर आपका हेड नल गया है तो आपकी लिस्ट एम्प्टी है, तो अगर लिस्ट एम्प्टी है तो क्या Palindrome चेक करोगे यार, है ना। अगर लिस्ट ऑलरेडी एम्प्टी है तो Palindrome क्या ही चेक करोगे। या फिर आपने बोला कि यार लिस्ट जो है उसमें सिर्फ एक सिंगल एलिमेंट है, यानी हेड का नेक्स्ट नल है, या तो एम्प्टी है या तो सिंगल एलिमेंट है, उन दोनों केस में मैंने बोल दिया रिटर्न ट्रू यार। वैसे तो यहाँ पे ये वाला केस आएगा नहीं हेड नल वाला, क्योंकि कंस्ट्रेंट में दिया हुआ है कि एन जो है वो वन से स्टार्ट होता है, तो इसको रखना चाहो रख लो, फायदा नहीं है कोई, हटाना चाहो तो इसको हटा लो, कुछ फर्क पड़ता नहीं है ना। तो मैंने बोला अगर सिंगल एलिमेंट पड़ा है तो सीधा मैंने ट्रू रिटर्न किया, सिंगल एलिमेंट तो Palindrome होता ही है। इसके आगे मैं बढ़ गया, पहला स्टेप क्या कहता था, स्टेप वन क्या कहता था मुझे कि यार मिड निकाल के लाओ, तो मैंने क्या किया, node star middle equals to get mid, और यहाँ मैंने हेड डाल दिया। बढ़िया। मैंने स्टेप टू देखा, स्टेप टू क्या कहता है, reverse list after list after middle, ठीक है। तो मैंने एक पॉइंटर बनाया, node star temp is equals to middle पे रखा इसको भी। मैंने क्या बोला कि मुझे इसके आगे की लिस्ट जो है वो रिवर्स करनी है, तो ठीक है, आगे की तरफ मिडल नेक्स्ट पे डाल दिया इसको। बढ़िया। अब मुझे टेम्प से लेके Linked List को रिवर्स कर देना पूरा का पूरा, ठीक है। मैंने क्या बोला ये मिडल है तो मैंने इसको टेम्प बना दिया इसके आगे वाले को। अब मैंने क्या बोला कि यार ये जो पूरा पार्ट है ना, इस पूरे पार्ट को रिवर्स करा के लाऊंगा, इस पूरे पार्ट को रिवर्स करा के लाऊंगा और उसको इस मिडल वाले नोड के आगे लगा दूंगा। क्या समझ में आ रहा है कि मिडल वाले के नेक्स्ट में ये पूरा रिवर्स पार्ट आएगा, तो वही मैं लिख देता हूँ। मैंने क्या लिखा कि मिडल वाली नोड के नेक्स्ट में क्या आएगा, रिवर्स्ड वाला पार्ट आएगा ब्रो, रिवर्स वाला पार्ट आएगा। कहाँ से रिवर्स करना है, टेम्प से शुरू करना है ब्रो। खत्म। एक फंक्शन लिख देते हैं फटाफट, नोड स्टार रिवर्स का। समझ में आई ये चीज़? फटाफट से इसको लिख देते हैं। यहाँ मैंने क्या भेजा, एक ये भेज दिया हेड, और इसको रिवर्स किस प्रकार करते हैं, तो मैंने क्या बोला कि एक नोड स्टार करंट होगी जो कि हेड पर पड़ी होगी, फिर एक नोड स्टार प्रीवियस होगी जो कि नल पर पड़ी होगी, ये भी लॉजिक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं रिवर्स करने वाला। फिर एक नोड स्टार नेक्स्ट होगी जो कि स्टार्टिंग में लेट से नल पर बैठी हुई है। अब जब तक आपका करंट नल नहीं होता तब तक क्या करो, सबसे पहले तो नेक्स्ट निकाल लो यार, next is equals to current का नेक्स्ट।
ठीक है। फिर मैंने बोला करंट वाले नोड को प्रीवियस पॉइंट कराओ यार, यानी अभी वाली जो नोड है उसको पीछे वाले नोड पॉइंट करवा दो, करंट का नेक्स्ट इक्वल टू प्रीवियस। फिर क्या मैंने बोला कि प्रीवियस को जो है वो करंट पर डाल दो और करंट को जो है वो नेक्स्ट पर डाल दो और आंसर में प्रीवियस रिटर्न कर दो। बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार हमारी Linked List को रिवर्स कर लिया, ये रिवर्स वाला लॉजिक लिख दिया। बढ़िया। तो मिडल का नेक्स्ट ये, ठीक है। तो सेकंड स्टेप भी हमारा अब तक हो गया। अब मैंने क्या बोला कि यार दोनों हाफ को कंपेयर करना है। Step three, compare both halves, compare both halves. तो अब दोनों हाफ्स को कंपेयर करना है। तो मैंने क्या किया, मैंने ये बोल दिया कि यार जो मेरी Linked List है ना यार, उसको मैंने बोल दिया कि यार पहला हाफ कौन सा है, यहाँ से यहाँ तक वाला, दूसरा हाफ कौन सा है, यहाँ से यहाँ तक वाला। तो एक पॉइंटर यहाँ देता हूँ, इसको बोल दूंगा हेड वन, एक पॉइंटर यहाँ देता हूँ मिडल के नेक्स्ट वाला, ये मिडल ना, इसका नेक्स्ट वाला मिडल, इसको बोल दिया हेड टू। फिर हेड वन के एलिमेंट कंपेयर कराऊंगा इसको इससे, इसको इससे, इसको इससे। अगर ये भैया इक्वल हुए तो Palindrome मान लूंगा, नहीं तो नहीं है। तो मैंने फटाफट से यहाँ दो पॉइंटर बना लिए, एक हो गया नोड स्टार हेड वन, इसको हमने बोल दिया हेड से स्टार्ट होता है ये पहली लिस्ट, और दूसरा हमने बनाया नोड स्टार हेड टू, कहाँ से स्टार्ट होता है, हमें क्या दिख रहा है, दूसरी लिस्ट जो यहाँ से स्टार्ट होती है जो कि मिडल के आगे वाला है। मिडल के आगे वाला का मतलब क्या हुआ कि मिडल का नेक्स्ट वाला। बढ़िया, दो पॉइंटर बना लिए, इनको कंपेयर करना है बेसिकली हमने बस। तो हमने क्या बोला, while head two not equal to null, तब तक क्या करो, चेक करो, कंपेयर करो किसको, हेड वन के डेटा को, अगर वो इक्वल नहीं है हेड टू के डेटा के, तो सिंपल चीज़ है रिटर्न फॉल्स। अगर इक्वल है तो दोनों को आगे बढ़ाओ भाई, head one equals to head one का नेक्स्ट और head two is equals to head two का नेक्स्ट। ठीक है, सिंपल स्टेप थ्री आपका कंप्लीट हो गया यहाँ पे। ठीक है, अगर आप इस लूप से बाहर निकल गए हैं तो इसका मतलब Palindrome तो है। अगर आप इस लूप के बाहर निकल गए हैं तो आप Palindrome तो है, रिटर्न ट्रू तो करना ही है। बस रिटर्न करने से पहले यहाँ पे हमने स्टेप फोर देखा हुआ ना, रिटर्न करने से पहले मैंने बोला कि मैं लिस्ट को ना जैसी थी वैसी वैसी बनाना चाहता हूँ, तो स्टेप टू रिपीट करना चाहता हूँ। तो मैंने बोला मेरा स्टेप फोर क्या है, स्टेप फोर क्या है, रिपीट स्टेप टू, ताकि जैसे Linked List इनपुट में आई थी वही सेम मैं भेज सकूँ, जैसी थी वैसी छोड़ सकूँ। तो ये मैंने फटाफट से यहाँ से इसको हटाया और मैंने बोला कंपाइल एंड रन, चलना चाहिए। कंपाइलेशन एरर, एक स्पेलिंग मिस्टेक है, टी लगाना है, अब चला लो, अब तो चलना चाहिए या अभी भी नहीं चलना चाहिए। एक टेस्ट केस चल गया, मैंने बोला यार दो तीन टेस्ट केस चला लेते हैं इसको। मैंने बोला एक टेस्ट केस मान लो four one one two three four, इस प्रकार रन कर लिया, क्या ही चलेगा, जीरो जीरो सही चल रहा है। मैंने बोला एक और टेस्ट केस चला लो और मान लो यहाँ पे क्या है, आ, मैंने बोला कि मान लो यहाँ पे एक इस प्रकार की चीज़ है कि यार इलेवन, यहाँ बोला फोर Two five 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 five, एक दो तीन चार पाँच छः, अब हमारे पास पाँच बचे हुए हैं, ठीक है। Four four one one one, compile and run कर दिया, आंसर जीरो आना चाहिए, देखते हैं क्या आता है। जीरो आ रहा है, बढ़िया। मैंने बोला एक बार सबमिट करके देख लो, सबमिट करके देख लो, तो सही है, बढ़िया चल गया। तो ये टेस्ट के सारे पास हो चुके हैं और हमें लॉजिक समझ में आ गया। लॉजिक क्या कहता है कि पहले मिडल एलिमेंट निकालो, फिर मिडल के आगे वाला पार्ट रिवर्स कर दो, फिर दोनों सब पार्ट जो हैं, दोनों हाफ्स जो हैं उनको कंपेयर कर लो, और फिर एक बार इसको, अगर मैं इसको हटा भी दूँ तब भी मेरा आंसर सही आएगा यार, अगर मैं इसको हटा भी दूँ ना यार तब भी मेरा आंसर सही ही आएगा, सारे टेस्ट केस पास ही होंगे, ठीक है। चेक कर लो भले ही आप। तो यहाँ पे सारे टेस्ट केस पास हो गए, बस हमने ये पार्ट इसलिए रखा हुआ है कि यार चलो ठीक है, जैसे Linked List आई थी उसको वैसे वैसे वापस बना के भेज दिया। तो ये टेम्पररी है भाई, ऑप्शनल है ये वाला पार्ट, टेम्पररी ऑप्शनल, ठीक है। कॉम्प्लेक्सिटीज़ क्या होगी डेफिनेटली हम ये डिस्कस कर चुके हैं पहले के पहले। तो अब आपसे अगर पूछे कि यार मुझे चेक करना है कि Linked List Palindrome है नहीं, तो आपके पास दो सोल्यूशन है भैया। ऑप्टिमाइज वाला भी आपको आता है और वो बेवकूफ़ बनाने वाला भी आता है। बेवकूफ़ बनाने का क्या मतलब है कि जो पहले बताते हैं, ठीक है, और ऑप्टिमाइज वाला बाद में बताते हैं। तो ये बात समझ में आ गई। और इस वीडियो में इतना ही। कमेंट सेक्शन में बताएंगे आपको कैसी लगी ये वीडियो, छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी वीडियो बनाई आपके लिए। और मिलते हैं आपसे वीडियो में, तब तक के लिए।